कि ऑन दी रोड प्राइस के अंदर इतना डिफरेंस है कि 7.39 के एम का डिफरेंस है। अब काफ़ी सारे लोग हैं जिनको लगेगा कि अरे हमने वो पैसे अगर बैंक एफडी में डाले होते तो हमें तो उसमें इंटरेस्ट मिल रहा होता। मुझे काफ़ी बड़ा डाउट है कि जो एक वर्किंग प्रोफेशनल है, सैलरीड एम्प्लॉई है, जो अब चलता हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पे और आपके साथ शेयर करता हूँ पूरी एक्सेल शीट जो मैंने बनाई है। अब आप मान लो कि कार को 10 साल चलाते हो या 12 साल चलाते हो, but then literally is it really worth it? तब जाके मेरा ब्रेक ही बनाएगा कि मैं Diesel की गाड़ी ना लेके Hybrid लूँ। माय गुडनेस, देखो इससे ये चीज़ तो क्लियर है that the most economical option out of all these, तो इसका कंक्लूजन क्या है? See, I will be very honest. Hi everyone, आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग hybrid cars को लेके एक क्वेश्चन काफ़ी बार पूछते हो कि what are the economics of buying a hybrid car. गाड़ी खरीदने जाओ तो ओवर दी Petrol वेरिएंट गाड़ी महंगी पड़ती है क्योंकि टेक्नोलॉजी एक्सपेंसिव है and the car companies also claim कि वो माइलेज ज़्यादा देती है। बट क्या माइलेज इतनी ज़्यादा है that it will compensate for the extra cost that we pay for the car? और अगर ऐसा है भी तो कितने टाइम के अंदर वो कॉस्ट रिकवर हो जाती है? और एक्चुअल ऑन ग्राउंड हमें जो दिखाया जाता है कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, बहुत फ्यूल सेविंग है, बहुत पैसे बचेंगे, ये ऑन ग्राउंड कितना इफेक्टिव है and how easy is it on the pocket? क्योंकि मैं काफ़ी सारे मीडिया आर्टिकल्स पढ़ रहा था, उसमें ये स्टोरी काफ़ी चलाई जा रही है कि पहले लोग Diesel व्हीकल्स बहुत ज़्यादा लिया करते थे इस चक्कर में कि Diesel व्हीकल की गाड़ी अपफ्रंट थोड़ी सी महंगी पड़ती है, लेकिन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम जब आप उसको चलाते हो तो वो खर्चा अपना निकाल लेती है। जो एक्स्ट्रा उसका खर्चा होता है ओवर दी Petrol वेरिएंट वो बैलेंस हो जाता है, क्योंकि Diesel वैसे भी Petrol से सस्ता है। मोर ओवर Diesel की गाड़ियाँ माइलेज भी Petrol से ज़्यादा निकालती हैं। तो अब उस मॉडल को Hybrid के अंदर रेप्लिकेट करा जा रहा है टू कन्विंस दी पीपल कि आप hybrid cars ले लो, बात तो बराबर है, माइलेज वो भी ज़्यादा देती है और थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे आपने दे दिए तो कोई बात नहीं, वो तो आप Diesel कार के लिए वैसे भी दे ही रहे थे। लेकिन मुझे ऐसा लगा कि Diesel की व्हीकल्स एक्स्ट्रा माइलेज तो देती हैं Petrol के कंपैरिजन में, लेकिन Diesel as a fuel petrol से सस्ता है। Hybrid के अंदर तो Petrol ही यूज़ हो रहा है, so the cost of fuel is not less. दूसरी बात, hybrid व्हीकल्स जो हैं उनका अपने Petrol काउंटर पार्ट से जितना ज़्यादा प्राइस डिफरेंस है उतना Diesel में और Petrol में नहीं था। Diesel Petrol के अंदर एक लाख नब्बे हज़ार, एक लाख दस हज़ार इतना डिफरेंस रहता था गाड़ियों में, लेकिन Hybrid के अंदर तो दो लाख चार लाख का है। तो मुझे लगा कि क्यों ना मैं इन सारी की सारी चीज़ों को पेपर पे, आई मीन एक्सेल शीट पे उतारूँ और आप लोगों को सारी चीज़ें दिखाऊँ। देखो, मैं इसमें ग्रैंड विटारा कवर नहीं कर रहा हूँ बिकॉज ग्रैंड विटारा के ऑफिशियल प्राइसेस अभी रिवील नहीं हुए हैं। हाँ, हमारे पास toyota hyryder के ऑफिशियल प्राइसेस आ चुके हैं टॉप वेरिएंट के for both the petrol and the strong hybrid, तो मैंने वो दोनों कंसिडर करे हुए हैं। प्लस बोनस, आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग मेरे से honda city के बारे में बहुत पूछते हो कि honda city के साथ कंपेयर करो hyryder का, honda city का रिव्यू करो। honda city hybrid का मैं रिव्यू अभी तक कर नहीं पा रहा हूँ, मेरे हाथ लग नहीं पा रही है, लेकिन इस एक्सेल शीट के अंदर कैलकुलेशन के लिए मैंने Honda City petrol, hybrid, diesel सारी की सारी गाड़ियाँ डाल रखी है। मतलब जो गाड़ियाँ जिनके ऑफिशियल प्राइसेस रिवील्ड हैं, जिनके वेरिएंट्स हमारे सामने हैं, वो सारी की सारी मैंने इसमें डाल दी हैं। एंड hyryder और honda city दोनों को मैं काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। And by the end of the video आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपके लिए कौन सी गाड़ी ठीक रहेगी in terms of running cost and economics. अच्छा, एक चीज़ और, बिफोर स्टार्टिंग दिस मैं कुछ कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें बताता हूँ कि मैं क्या क्या इसमें कंसिडर कर रहा हूँ और क्या एक्सक्लूड कर रहा हूँ। मैं इसके अंदर मोटा मोटा कॉस्ट ऑफ ओनरशिप के अंदर सिर्फ रनिंग कॉस्ट और फ्यूल कॉस्ट जोड़ूंगा। अब इसके अंदर काफ़ी सारे लोग जो हैं वो और भी पॉइंट्स लेके आ सकते हैं कि नहीं नहीं, जो Petrol वाली कार है उसका इंजन कंटिन्यूसली चलता रहता है, लेकिन जो बैटरी पावर्ड कार है उसका इंजन कभी चलता है कभी बंद होता है। तो क्योंकि उसके इंजन के अंदर फ्रिक्शन ज़्यादा हो रही है तो उसमें इंजन ऑयल ज़्यादा यूज़ होगा, उसकी मेंटेनेंस ज़्यादा होगी, तो वो खर्चा जोड़ो। फिर हो सकता है कि कोई और आके भी अपना पॉइंट डाले कि जी strong hybrid जो है उसमें बैटरी भी यूज़ होती है, उसमें ट्रैक्शन मोटर भी यूज़ होती है, अगर वो ख़राब हो गए तो उसकी कॉस्ट भी डालो। कोई बोलेगा कि ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के अंदर टॉर्क कन्वर्टर है, hybrid के अंदर ई सी वी टी है, दोनों ट्रांसमिशन में डिफरेंस है, उसके अंदर ज़्यादा ट्रांसमिशन ऑयल यूज़ होता है, उसमें थोड़ा कम होता है, तो उसकी कॉस्ट डालो, उसकी मेंटेनेंस की कॉस्ट डालो। कोई बोलेगा कि जी hybrid का वेट ज़्यादा है तो ज़्यादा वज़न होने की वजह से उसका टायर जल्दी घिसेगा, तो उस कॉस्ट को भी इसमें डालो। तो मैं इतने ज़्यादा माइन्यूट और फाइनल पॉइंट्स में नहीं जा रहा हूँ, बिकॉज मैं अगर हर चीज़ को इंक्लूड करने लगा ना तो फिर ये डिस्कशन पूरे दिन चलती रहेगी और ये वीडियो ख़त्म ही नहीं हो पाएगी। और दूसरी बात, हर एक छोटे स्पेयर पार्ट का, हर एक एक्सेसरी का किसकी कितनी कॉस्ट है, किसकी कितनी मेंटेनेंस है, इसका आइडिया एक्चुअली मेरे को भी नहीं है और इसका आइडिया शोरूम वालों के पास भी नहीं होता। ये तो कार जब आप सर्विसिंग के लिए लेके जाते हो तब वो एक एस्टिमेट बनाते हैं, बिल बनाते हैं, अपनी इन्वेंट्री में देखते हैं कि कौन सा स्पेयर पार्ट कितने का है, वो उस लेवल पे जाके पता चलता है कि कौन सा पार्ट एक्चुअली कितने का है। इसलिए मैं थोड़ा सा इतनी इन डेप्थ चीज़ों में नहीं घुसने वाला हूँ। और मुझे फ़िलहाल एट दिस पॉइंट अभी ऐसा लगता है कि चाहे hybrid हो चाहे Petrol व्हीकल हो, अगर आराम से चला रहे हो, प्यार से टाइमली मेंटेनेंस करा रहे हो, तो दोनों की लाइफ अच्छी होनी चाहिए और दोनों की मेंटेनेंस कॉस्ट में कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए। ये मैं इसलिए भी कह रहा हूँ क्योंकि हमारे देश के अंदर टोयोटा कैमरी hybrid बहुत टाइम से बिक रही है और जितनी मैंने रिसर्च करी है मुझे टोयोटा कैमरी के अंदर कुछ ऐसा सिग्निफिकेंट देखने में और सुनने में नहीं आया कि इसकी बैटरी का या मोटर का बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस है या इनकी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसेस हैं। मोर ओवर यूएस के अंदर भी hybrid एंड गैसोलीन व्हीकल्स बहुत टाइम से बिकती आ रही हैं और मैंने जितने भी अमेरिकन आर्टिकल्स पढ़े हैं उसके अंदर भी मुझे कुछ ऐसा नज़र नहीं आया कि hybrids demand more maintenance, frequent change of spare parts. तो इसलिए मैंने उन चीज़ों को इसमें अवॉइड करा है। मैं सिर्फ फ्यूल कॉस्ट के ऊपर फोकस रखूँगा इस वीडियो में। अब चलता हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पे और आपके साथ शेयर करता हूँ पूरी एक्सेल शीट जो मैंने बनाई है। तो शुरुआत करते हैं hyryder के साथ। इसके अंदर मैंने अगेन जैसा मैंने कहा था top model V variant two wheel drive mild का और स्ट्रॉन्ग का ले रखा है। इसके मैंने एक्स शोरूम प्राइस लिए हुए हैं यहाँ पे। ऑन द रोड प्राइस लेना है तो इसलिए मैंने इसके अंदर आरटीओ, इंश्योरेंस और टीसीएस ये तीनों चीज़ें ऐड करी हैं। वैसे तो और भी चीज़ें होती हैं, FASTag charges, MCD charges, hypothecation charges, number plate charges, temporary registration plate charges, वो सारी चीज़ें मैंने नहीं इंक्लूड करी हैं बिकॉज वो जो चार्जेस हैं वो सारी गाड़ियों के लिए कॉमन है। तो मैं तो इन गाड़ियों का डिफरेंस निकाल रहा हूँ ना, डिफरेंस इन कॉस्ट, तो वो तो कैंसिल आउट हो जाएंगी। लेकिन मैंने इसके अंदर RTO, insurance, TCS, tax collected at source, ये सब जोड़ा हुआ है एक्स शोरूम के साथ, बिकॉज ये तीनों चीज़ें दोनों गाड़ियों के लिए सेम नहीं है, ये एक्स शोरूम प्राइस पे डिपेंड करती है। जैसे आरटीओ जो है वो 10% होता है of the ex showroom price for a car which is petrol worth more than 10 lakh rupees and is registered in individual name. तो क्योंकि ये तीनों चीज़ें वेरिएबल हैं and they depend upon the ex showroom price, इसलिए मैंने इन तीनों को लिया हुआ है बिकॉज डिफरेंस निकालने के अंदर इनकी भी कुछ ना कुछ एडिशन होएगी, बाकी के जो चार्जेस हैं वो कॉमन रहेंगे तो वो वैसे ही कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो इसलिए मैंने यहाँ पे ऑन द रोड प्राइस लिखा तो हुआ है, लेकिन ये actual on the road price नहीं है, ये डिफरेंस कैलकुलेट करने के लिए मैंने उन रेलेवेंट चीज़ों को लिया हुआ है on the road price calculate करने के लिए। तो अगर मैं ऑन द रोड प्राइस की बात करूँ तो ये रफ एस्टिमेट्स हैं, एग्जैक्ट नहीं है, लेकिन जो डिफरेंस है ये बिल्कुल सही है। तो नाउ दैट वी नो कि ऑन द रोड प्राइस के अंदर इतना डिफरेंस है, हमें एक्चुअली ये देखना है कि फ्यूल कॉस्ट सेव्ड कितने सालों में ये वाला डिफरेंस निकालेगा। तो एक बार इस टेबल को थोड़ा सा और एक्सपैंड करते हैं। अब मैं अज्यूम करता हूं कि मेरी रनिंग पर डे 100 किलोमीटर्स है, इसके नीचे मैंने Petrol का प्राइस लिखा है। एक चीज और, जो मैंने Petrol का प्राइस लिखा है वो एज ऑन 19 सितंबर 2022 दिल्ली का प्राइस लिखा है, और जो मैंने आरटीओ चार्जेस लिखे हुए हैं वो भी दिल्ली स्टेट के हिसाब से लिखे हुए हैं। अगर आप लोगों का दूसरा स्टेट है तो आप अपने स्टेट के हिसाब से आरटीओ चार्जेस डाल के अकॉर्डिंगली कैलकुलेट कर सकते हो। टीसीएस और इंश्योरेंस तो सेम ही रहेगा, और Petrol प्राइसेस भी स्टेट के हिसाब से आप चेंज कर सकते हो। सो Petrol प्राइस है 96.72। तो अब नीचे चलते हैं, मैंने माइलेज के फिगर लिखे हुए हैं। माइलेज का फिगर जो mild hybrid का और strong hybrid का है, ये माइलेज का फिगर मैंने सीधा सीधा इनके ब्रोशर से उठा के लिया हुआ है जो कंपनी क्लेम करती है, और दोनों का डिफरेंस यहाँ पे नोट कर लिया है कि 7.39 kmpl का डिफरेंस है। अब चलते हैं कि कितना फ्यूल यूज होएगा पर डे अगर 100 किलोमीटर्स मेरी रनिंग है डेली। जो मेरी रनिंग है रोज की डिवाइडेड बाय जो मेरी कार की माइलेज है, उससे मेरा फ्यूल कंजम्पशन पर डे आ जाएगा। Mild hybrid का है 4.86 लीटर्स एंड strong hybrid का है 3.58 लीटर्स एंड टोटल है माइनस वन पॉइंट टू एट। ये माइनस इसलिए है क्योंकि मैं strong hybrid minus mild hybrid कर रहा हूँ, तो बेसिकली ये है कि गाड़ी 1.28 लीटर्स लेस कंज्यूम करेगी, तो इसलिए माइनस है। उसके बाद अगर मुझे फ्यूल कॉस्ट पर डे निकालनी है, so fuel consumed per day multiplied by the price of the petrol, इससे हमारा फ्यूल कॉस्ट पर डे आ जाएगा यहाँ पे, and the difference in the fuel cost is 124.17 per day. मैंने इसको थोड़ा सा मल्टीप्लाई कर दिया, fuel cost per week, per month and per year निकाला है। सिंपल सी बात है, पर वीक निकालने के लिए मैंने 7 से मल्टीप्लाई करा है, पर मंथ के लिए मैंने 30 से मल्टीप्लाई करा है और पर ईयर के लिए मैंने 365 से मल्टीप्लाई करा है। Now that I know that the difference in the fuel cost per year is 45,322.7, अगर एक साल में मैं इतना अमाउंट बचा रहा हूँ फ्यूल का, तो मैं कुछ एक्स नंबर ऑफ ईयर्स तक वो फ्यूल बचाता रहूंगा, तब जाके मेरा ऑन द रोड प्राइस का जो डिफरेंस है वो कंपनसेट होएगा। So that X will be equal to difference in the OTR price, on the road price, divided by difference in the fuel cost per annum. इससे नंबर ऑफ ईयर्स निकल जाएंगे। तो मैंने वही किया हुआ है यहाँ पे।
Annual fuel saving bill 45,322.7 है and the years it will take to break even is 4.81, यानी कि 4.81 is equal to 2,17,893 divided by 45,322.7, उससे ही आ गया। अब काफ़ी सारे लोग हैं जिनको लगेगा कि अरे हमने वो पैसे अगर बैंक एफडी में डाले होते तो हमें तो उसमें इंटरेस्ट मिल रहा होता, हम तो उस पैसे को कहीं इन्वेस्ट कर देते। तो उस चीज़ के लिए मैंने इंटरेस्ट ऑन प्राइस डिफरेंस भी मेंशन कर दिया है। I have taken 6% simple interest. अभी वैसे बैंक एफडी का 5.6% चल रहा है, बट मैंने फिर भी 6 ले लिया है। So the total interest for a period of 4.81 years at a rate of 6% is this. तो इतना आप पैसे बचा लोगे। और अगर आप इस इंटरेस्ट को ऐड करोगे इनिशियल प्रिंसिपल के अंदर तो total capital lost is 2,80,745। फिर आप उस 2,80,000 को निकालोगे कि ये मैं कितने टाइम में रिकवर करता, तो, तो उसका जवाब है 6.2 ईयर्स। लेकिन फिर इसका फायदा नहीं है बिकॉज ये एक इनफाइनाइट लूप है, क्योंकि फिर कोई क्या करेगा कि 6.2 ईयर्स में कितना इंटरेस्ट मिलता वो कैलकुलेट करेगा, फिर उस इंटरेस्ट को जोड़ेगा, फिर उस हिसाब से ईयर्स ऑफ ब्रेक इवन निकालेगा, वो साल इससे भी ज़्यादा होंगे, फिर उतने पीरियड का इंटरेस्ट निकालोगे। तो ये तो एक इनफाइनाइट लूप है, इसलिए ये इंटरेस्ट मैं ज़्यादा कंसिडर कर नहीं रहा था। लेकिन काफ़ी सारे लोग अपनी कैलकुलेशंस के अंदर इस चीज़ को कंसिडर करते हैं that the loss of interest should also be considered, तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। लेकिन देखो अगर कोई इतना ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट माइंडेड है तो फिर वो सिर्फ इसको क्यों देख रहा है? फिर तो आपका जो फ्यूल कॉस्ट पर एनम है 45,000 या फिर फ्यूल कॉस्ट पर मंथ है 3,725, फिर तो वो इन्वेस्टमेंट सेवी आदमी इस पैसे को भी इन्वेस्ट कर देगा एसआईपी में, म्यूचुअल फंड्स ले लेगा कि हर महीने 3,725 के म्यूचुअल फंड्स डालते रहो, एसआईपी करते रहो, एंड आफ्टर 4.8 मंथ्स उसकी भी कुछ ना कुछ वैल्यू होगी। तो इतना ज्यादा डीप इन्वेस्टमेंट में नहीं जाते हैं। Let us keep it simple that you pay some amount upfront extra, it will take you 4.81 years to recover it. अब इसमें दो चीजें हैं। आई हैव कंसिडर्ड कि रनिंग इज 100 किलोमीटर्स पर डे। मुझे काफी बड़ा डाउट है कि जो एक वर्किंग प्रोफेशनल है, सैलरीड एम्प्लॉई है, जो सुबह ऑफिस जाता है और शाम को अपने घर आता है, वो रोज 100 किलोमीटर गाड़ी चला भी पाता होगा कि नहीं। काफी सारी आईटी कंपनीज वाले हैं गुड़गांव में और, और भी कंपनीज वाले हैं जो कैब से आते जाते हैं, अपनी गाड़ी यूज ही नहीं करते। और शेयरिंग करना, कार पूल करना, वो तो और भी बेटर है, सड़कों पे ट्रैफिक कम होता है। लेकिन अगर कोई अपने ऑफिस जाता भी है तो वो मुझे तो नहीं लगता कि 100 किलोमीटर चला पाता होगा। देखो मैं अपना एग्जांपल देता हूँ, मेरी running on an average 50 kilometres है डेली, तो मैं यहाँ पे इसको 50 कर लेता हूँ। मैंने 100 और 96.72 सिर्फ आपको समझाने के लिए बताया था कि कैलकुलेट कैसे करना है। अब मैं रियल लाइफ सिनेरियो बताता हूँ और मैं अपने एग्जाम्पल डाल देता हूँ। सो माई रनिंग इज 50। अब चलते हैं Petrol प्राइस पे। देखो Petrol प्राइस इज 96.72 एज ऑन 19 सितंबर। ये 4.81 ईयर्स बाद तक या 5 ईयर्स बाद तक सेम नहीं रहेगा। It will increase by how much, how much will the fuel price increase, this nobody can tell you. इतने ज्यादा वेरिएबल्स हैं, ग्लोबल इन्फ्लेशन कितनी है, रिसेशन कितना है, मार्केट्स में लिक्विडिटी कितनी है, टैक्सेस कितने हैं, गवर्नमेंट एक्साइज ड्यूटी तो ना बढ़ा दे, ईरान के ऊपर सैंक्शंस ना लग जाए, रशिया कोई मिसाइल तो फायर ना कर दे, रुपी डी वैल्यू ना हो जाए, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर फ्यूल प्राइसेस डिपेंड करते हैं। बीच में कोई इलेक्शन आ जाएगा तो शायद हो सकता है कि फ्यूल प्राइस कम हो जाए, तो ये काफ़ी ज़्यादा वेरिएबल है एंड इसका कोई फिक्स्ड फॉर्मूला कभी भी नहीं निकाल सकता। जो लोग कमोडिटी ट्रेडिंग कर रहे हैं वो खुद इस चीज़ को मान गए होंगे कि, कि क्रूड ऑयल का जो चार्ट है हम उसको प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं, तो वही कैपिटल मार्केट्स वाला ही हिसाब है यहाँ पे। लेकिन फिर भी मैक्सिमम जो फ्यूल प्राइस जा चुका है वो आई थिंक मुंबई में वन ट्वेंटी रुपीज़ जा चुका है एंड दिल्ली में I think maximum one zero six rupees गया था। मैं इसको वन ट्वेंटी लेके चलता हूँ कि within four to five years average one twenty होगा। कुछ साल ये एक सौ बीस से कम रहेगा, कुछ साल एक सौ बीस से ऊपर रहेगा, बट मोर और लेस ये वन ट्वेंटी के अराउंड मैं इसका एवरेज लेके चलता हूँ। अब देखते हैं ब्रेक इवन होने में कितना टाइम लगता है। So it will take me seven point seven five years to break even, पौने आठ साल लग जाएंगे मुझे ब्रेक इवन होने में। अब आप मान लो कि कार को दस साल चलाते हो या बारह साल चलाते हो और दस बारह साल तक चलाते ही रहते हो और फिफ्टी किलोमीटर्स की आपकी डेली रनिंग है, तब जाके आपको थोड़ा सा फायदा होगा। But then literally is it really worth it कि आप पौने आठ साल में, आठ साल में इसकी कॉस्ट निकाल लोगे? मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हो और उस एक्स्ट्रा पेमेंट के बदले आप दो साल में, ढाई साल में, मैक्स टू मैक्स तीन साल में अगर अपनी कॉस्ट निकाल लेते हो, then I think it is a good bet, because उसके बाद आप जितने भी साल कार चलाते रहोगे that is a bonus, that is all your saving. लेकिन यहाँ पे अगर पौने आठ साल ही लग गए ब्रेक इवन तक आने में, उसके बाद कितने साल बचेंगे प्रॉफिट में आने के लिए? देखो ये तो वैसी बात है कि काफ़ी सारे लोग बहुत हैवी एजुकेशन लोन ले लेते हैं इस चक्कर में कि हम किसी अच्छे कॉलेज से एम बी ए करेंगे या कोई अच्छी डिग्री करेंगे या बाहर यू एस में जाके जी आर ई जी मैट करेंगे और भी बड़ा एजुकेशन लोन लेके फिर हम काफ़ी ज़्यादा पैसे कमाएंगे। वो ठीक है, लेकिन अगर आप एजुकेशन लोन बीस पच्चीस साल की उम्र में लेते हो तो तो समझ में आता है कि चलो भाई पच्चीस छब्बीस साल की उम्र में आपकी प्लेसमेंट हो जाएगी एंड उसके बाद you have good thirty thirty five years of working age, तो आप उस पैसे को वसूल भी कर लोगे, लोन चुका भी दोगे और उसके बाद जो आपका increase in package because of the extra qualification होगा उसका बेनिफिट आपको ओवर दी लॉन्ग पीरियड मिल जाएगा। अब मान लो कि कोई आदमी है पचास साल का या पैंतालीस साल का, उसको कोई डिग्री लेनी है, वो पूरा एजुकेशन लोन लेके चला जाता है और उसके बाद उस लोन की ईएमआई भर रहा है, उसकी तो नौकरी करने की दस साल बचे हुए हैं, उसमें से पाँच छः साल तो ईएमआई चुकाने में निकल जाएंगे। सो, जैसा कहीं हम देखते हैं कि अगर आप लोन ले रहे हो तो आप किस एज में ले रहे हो एंड कितने आपके पास साल है उसको रिकवर करने के लिए, वैसे ही मुझे भी लगता है कि कार में भी अगर आप कुछ एक्स्ट्रा पैसे डाल रहे हो in order to save money on the mileage, तो ब्रेक इवन का पीरियड थोड़ा कम होना चाहिए, तभी आप जो रेस्ट ऑफ द ईयर्स है उसके अंदर एक्चुअल कोई प्रॉफिट ले पाओगे। देखो मैं अपनी बात कर रहा हूँ, आपकी सिचुएशन बिल्कुल डिफरेंट हो सकती है, आपकी रनिंग ज़्यादा हो सकती है, आप पे ये चीज़ सूटेबल हो सकती है, लेकिन अगर कोई मेरी सिचुएशन में है, किसी की रनिंग फिफ्टी किलोमीटर्स है या उससे कम है, तो the economics are not favourable, ऐसा मुझे लगता है। ये तो बात हो गई है hyryder की। अब चलते हैं honda city पे। तो honda city की अगर मैं बात करूँ तो इसकी एक्सेल शीट थोड़ी सी बड़ी है बिकॉज इसके अंदर मैंने पेट्रोल ऑटोमेटिक, हाइब्रिड एंड साथ में डीजल भी कंसिडर करी हुई है। अच्छा एक चीज़ है, कि Diesel के अंदर ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन नहीं आता, honda city में सिर्फ Diesel मैनुअल ट्रांसमिशन ही आता है। तो मैंने Petrol और Diesel दोनों के टॉप मॉडल्स लिए हुए हैं, बट Diesel का मैनुअल लिया हुआ है एंड Petrol का ऑटोमेटिक लिया हुआ है। अब इसकी कैलकुलेशन मैं दिखाता हूँ आपको। जो एक्स शोरूम प्राइसेस हैं ये सीधा सीधा मैंने वेबसाइट से लिए हुए हैं। आरटीओ मैंने दिल्ली के हिसाब से लिया हुआ है कि Petrol के लिए एंड Hybrid के लिए it is ten percent and Diesel के लिए it is twelve and half percent, considering की गाड़ी जो है वो दस लाख से ऊपर है और इंडिविजुअल के नाम पर रजिस्टर्ड है। अगर कॉर्पोरेट के नाम पर रजिस्टर्ड होती है तो फिर उसके रेट्स अलग होते हैं। इंश्योरेंस जो है, इंश्योरेंस का प्रीमियम मैनुअली मैंने कैलकुलेट नहीं करा है, ये मैंने कार देखो डॉट कॉम, कार वाले डॉट कॉम, उन सारी वेबसाइट से लिया हुआ है। T C S is one percent. तो ये सब कैलकुलेट करके मैंने ऑन दी रोड प्राइस लिया हुआ है। ऑन दी रोड प्राइस ये वाला एग्जैक्ट नहीं है, पर मैंने ये इसलिए लिया हुआ है because again जब मैं डिफरेंस कैलकुलेट करूंगा तो वो सारी कॉमन चीज़ें जो हैं वो कट हो जाएंगी। माइलेज के फिगर्स जो हैं ये भी मैंने वेबसाइट से लिए हुए हैं। Petrol वाली ऑटोमेटिक में 18.4 निकालती है, Hybrid 26.5 है एंड Diesel मैनुअल 24.1 K M P L claimed है। Now that I know कि मेरे माइलेज फिगर्स इतने हैं, अब मैं चलता हूँ आगे। डिफरेंसेस मैंने कैलकुलेट करे हुए हैं। रनिंग मैंने आइडियली 100 यहाँ पे कंसिडर करी हुई है। Petrol प्राइस अगेन 96.72 है एंड Diesel प्राइस जो है 89.62 है इन दिल्ली एज ऑन 19 सितंबर 2022। अब इस 100 किलोमीटर्स को कंसिडर करके और कंपनी के माइलेज फिगर्स को कंसिडर करके मैंने अपनी फ्यूल कंजम्पशन निकाल ली है। दैट Petrol ऑटोमेटिक के अंदर मेरी fuel consumption is 5.43 litres every day, hybrid में it is 3.77 litres and diesel honda city में the car will consume 4.15 litres per day. उसके बाद my fuel cost per day is 525.65, 364.98 and 371.87 for the petrol, hybrid and diesel respectively. 7 से मल्टीप्लाई करके फ्यूल कॉस्ट पर वीक निकाल दी, 30 से मल्टीप्लाई करके per month and fuel cost per annum is this much, 365 से मल्टीप्लाई करके। अब चलते हैं यहाँ पे कि Petrol के केस के अंदर I am saving 58,644, but diesel के केस में I am saving only rupees 2513। मैं सिर्फ ढाई हजार रुपये बचा रहा हूँ पूरे साल में अगर मैं Diesel की गाड़ी ना लेके Hybrid व्हीकल लूँ। And years to break even देखो, it will take me almost 9 years to break even if I buy a hybrid over the petrol, and it will take me 183.53 years to break even if I buy the hybrid over the diesel vehicle. मैं तो मैनुअल गाड़ी चला के खुश हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। My goodness. Again for those people who calculate the interest, मैंने इंटरेस्ट निकाल दिया है at 6% and the total capital lost, the interest plus the price difference, and उसको अगर आप रिकवर करने का सोचोगे, सो Petrol व्हीकल के ऊपर अगर आप Hybrid व्हीकल लेते हो तो it will take you almost thirteen and half years to recover, and diesel का तो छोड़ ही दो, I mean doesn't even make sense. Now अपने केस में my running is 50 kilometers. Petrol price I'll consider 120 and diesel and petrol actually काफ़ी ज़्यादा क्लोज हो रहे हैं, बट मुझे लगता नहीं है कि Diesel और Petrol बिल्कुल एट पार होंगे, because diesel is a fuel which is used by farmers, it is used in tractors and a lot of farm equipments. तो फार्मर से इतने ज़्यादा पैसे गवर्नमेंट मुझे नहीं लगता लेगी, तो इसलिए मैं 120 नहीं लूंगा, but since they are getting very close तो मैं इसको 115 ले लूंगा। Considering these prices, these are average prices. My annual fuel saved is 4,443 in case of diesel, and it will still take me 104 years to recover the money that I've paid. And in case of petrol, it will take me 14.37 years to break even, 120 के रेट पे। अच्छा, ये कैलकुलेट करते हैं कि अगर मुझे 10 साल के अंदर ब्रेक इवन करना है तो Petrol की क्या कॉस्ट होनी चाहिए। 150, no, 170, okay, close, 171, okay. So अगर Petrol का प्राइस 171 रुपीज़ होता है तब जाके मुझे 10 साल लगेंगे अपनी hybrid की एक्स्ट्रा कॉस्ट रिकवर करने में ओवर दी Petrol. Diesel में देख लेते हैं, Diesel का प्राइस जब 216 रुपीज़ होगा तब जाके मेरा ब्रेक इवन आएगा कि मैं Diesel की गाड़ी ना लेके hybrid लूँ। माय गुडनेस, देखो इससे ये चीज़ तो क्लियर है that the most economical option out of all these is diesel, Honda City diesel. तो इसका कंक्लूजन क्या है? See, I'll be very honest, diesel vehicles के ऊपर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिंजेंट रूल्स आ रहे हैं एंड वो स्ट्रिंजेंट रूल्स सबसे पहले मेट्रो सिटीज़ में एनफोर्स होंगे, because metro cities के अंदर पॉल्यूशन की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है, पॉपुलेशन डेंसिटी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है एंड व्हीकुलर डेंसिटी की भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। एंड मेट्रो सिटीज़ जो हैं they are also the intersections. किसी को अगर इस स्टेट से उस स्टेट तक जाना है मेट्रो सिटी के थ्रू होता हुआ जाएगा, ट्रक्स का काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम होता है, तो इसलिए मेट्रो सिटीज़ के अंदर ये सारे के सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस आएंगे टू बैन Diesel व्हीकल्स और to reduce their life span. मुझे ऐसा लगता है कि टीयर 2 और टीयर 3 सिटीज़ के अंदर भी ये रूल्स आएंगे, लेकिन काफ़ी बाद में आएंगे। तो टीयर 3 सिटीज़ या सेमी अर्बन सिटीज़ जो हैं they still have a lot of years left to use diesel vehicles. तो मेरा ये मानना है कि अगर आप शहर में रहते हो और आपकी काफ़ी ज़्यादा रनिंग है तो ही आप hybrid के बारे में कंसिडर करो। अगर आप कहीं सेमी अर्बन में या गाँव में अगर रहते हो तो Diesel व्हीकल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकल रहेगी। और hybrid व्हीकल्स के अंदर भी मैं एक बहुत ज़रूरी चीज़ बता दूं, अगर आपकी ज़्यादा रनिंग है इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी हाईवेज़ पे बहुत ज़्यादा रनिंग है तो आप hybrid व्हीकल्स लो। आपकी ज़्यादा रनिंग भी होनी चाहिए और आपकी ज़्यादा रनिंग सिटी के अंदर होनी चाहिए, because highway पे अगर आप जाओगे तो ये जो एक्स्ट्रा माइलेज बेनिफिट है ये नहीं मिलेगा आपको। Hybrid व्हीकल्स और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं they perform better in the city rather than the highway, because highway पे अगर आप कांस्टेंट स्पीड पे चलाते रहोगे तो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स इसका इंजन ही चलता रहेगा, बैटरी ज़्यादा नहीं चलेगी। वो तो सिटी का जब स्टॉप एंड गो ट्रैफिक होता है बैटरी तब ज़्यादा यूज होती है, बार बार ब्रेक लगती है तो ब्रेक एनर्जी रीजनरेशन से भी बैटरी चार्ज होती है, या फिर आप डाउन हिल जा रहे हो तो होती है। अगर आप हाईवे पे एक्सीलेटर दबा के चलाए जा रहे हो चलाए जा रहे हो तो उसमें भी इंजन यूज होता है। So your driving has to be more than 100 kilometers, it should be within city, and then you will be able to recover your money in about 5 years. All this shows that there's not a very big economic benefit in going for a hybrid. The companies also know it. Companies ने भी सारी कैलकुलेशन कर रखी है कि hybrid में जाने में उतना ज़्यादा फायदा नहीं है, इसलिए कंपनी वाले भी hybrid वेरिएंट्स के अंदर एक्स्ट्रा फीचर्स दे रहे हैं ताकि कस्टमर थोड़ा सा मोटिवेट हो एक्स्ट्रा पैसे देने के लिए, क्योंकि अगर सिर्फ फ्यूल सेविंग की कैलकुलेशन करने बैठ जाओ तो ये एक्स्ट्रा कॉस्ट उतनी ज़्यादा जस्टिफाइड नहीं लगती।
बट अदरवाइज़ अगर किसी को उन ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर्स की ऐसी कोई ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है तो I don't really think that at this point the strong hybrid makes too much of sense. लेकिन मैं फिर भी इसमें कह रहा हूँ कि मैंने इसके अंदर 50 किलोमीटर्स की रनिंग और 120 रुपीज़ पेट्रोल की कॉस्ट ली हुई है। देखो पेट्रोल के प्राइसेस का कुछ नहीं कहा जा सकता, ये उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि पेट्रोल तो ढाई सौ रुपये का हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है। गवर्नमेंट अगर बढ़ाएगी भी पेट्रोल को तो एकदम से ऐसे रॉकेट की तरह नहीं बढ़ाएगी, ग्रेजुअली बढ़ाएगी। बिकॉज एक फ्यूल प्राइस अगर बढ़ा दो तो ओवरऑल इकोनॉमी पे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट होता है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाती है, इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, सरकार के खुद के खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसलिए अगर पेट्रोल प्राइसेस इंक्रीज भी होंगे तो स्टेप बाय स्टेप होंगे। तो ये सब कंसिडर करके मैंने 120 लिया हुआ है। बाकी इसके अंदर इफ्स एंड बट्स तो बहुत सारे हो सकते हैं और हाइपोथेसिस करने की कोई लिमिट नहीं है। I will end the discussion for now. अगर आपको लगा कि इन्फॉर्मेशन आपके काम आई और दूसरों के भी काम आ सकती है तो बाकियों के साथ भी शेयर कर देना। That's all for today, bye.